हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दोसो पचीज ट्रैक्टरों से एक साथ किया श्रमदा अंचन घंटों में सेवन घास की बुवाई के लिए गौचर भूमी को किया तयार जिले के रायमलवाणा गाओं की लोगों ने श्रमदान का अनूठा उधारन प्रस्तूत किया इन लोगों ने सामोहिक रूप से दोसो पचीज ट्रैक्टरों की माध्यम से गाओं में उजार पड़ी साथ सो बिगा गौचर भूमी पर सेवन घास लगाने के लिए चंद घंटों में खड़ाई कर दी इन ग्रामिनों ने दिखा दिया कि सिर्फ सरकारी सहायता पर निर्भर रहने के बजाए स्वयम पहल करे तो गाओं का उधार हो सकता है रायमिलवाणा गाओं में 1800 बिगा ओरन गौचर भूमी है इस भूमी पर बबूल लगा होने से अन्य प्रजाती की घास का नामों निशान तक नहीं था ऐसे में गाओं के पशुओं को भोजन की तलाश में भटकना पड़ रहा था गाओं के कुछ युबाओं ने कुछ दन पूर्व पहल कर 300 बिगा फूमी पर सेवन घास की बुवाई कर दिखा दिया था कि सामूहिक प्रयास से कुछ भी किया जाना संभव है इसके बाद गाओं के लोगों ने एकत्रित हो गौजन भूमी का सुधार करने का फैसला किया रायमिर वाणा और आसपास के गाओं से 225 लोग अपने अपने ट्रैक्टर लेकर गाओं के ओरन में आडटे सभी ने अपने ट्रैक्टरों के माध्यम से खड़ाई कर वहां ओगे बबूर को पूरी तरह से साफ कर दिया इसके बाद खड़ाई कर जमीन को सेवन घास की बुवाई के लायक बना दिया अगले कुछ दिनों में यहां पर सेवन घास की बुवाई कर दी जाएगी इस तरह गाउ में अब तक 1000 बिगा भूमी पर सेवन घास उगना शुरू हो जाएगी ग्रामिनों का कहना था कि एक बार सेवन घास लग जाएगी तो पशुओ के लिए चारे का हमेशा के लिए समाधान हो जाएगा कुछ गाउं से लोग यहां किये जा रहे श्रमदान को देखने के लिए भी पहुँचें ताकि इसी तर्च पर वे अपने गाउं की ओरन में पशुओ के लिए सेवन घास की बुवाई कर सकें जागुक टिवी के लिए जोदपुर से मुकेश शिमर के उपोर्ट